Hello friends, welcome to Rabia skin care. मैं हूं राबिया और आज हम लोग बात करने वाले हैं फेशियल SERUM के बारे में, स्पेशली vitamin C serum के बारे में। vitamin C का SERUM कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप अपनी स्किन के लिए कुछ एक्स्ट्रा करोगे। ये एक ऐसी चीज़ है जो आपकी स्किन की ज़रूरत है। जैसे दिन में दो बार फेस को वॉश करना ज़रूरी है, मॉइस्चराइज करना ज़रूरी है, हफ्ते में एक दो बार स्क्रब करना ज़रूरी है, उसी तरीके से दिन में एटलीस्ट एक बार vitamin C का SERUM यूज़ करना भी ज़रूरी है। क्योंकि हमारे स्किन का जो सबसे बड़ा दुश्मन है जो है सूरज। मैं आपके किसी दोस्त की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ सनलाइट और यूवी रेस की। ये हमारे स्किन को जो डैमेज करता है, ओए होए, उसको रिपेयर करना तो मुश्किल है ही, फिर आग में घी डालने का काम करती है हमारी डाइट, हमारे लाइफस्टाइल, जिसके वजह से हमारी स्किन की क्वालिटी दिन ब दिन डिग्रेड होने लगती है। डिग्रेड इन द सेंस हमारे स्किन पे पैचेस आने लगते हैं, पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स होने लगते हैं, दाग धब्बे आने लगते हैं, झाइयाँ आने लगती है, रिंकल्स आने लगते हैं, लाइंस आने लगती है, dark circles होते हैं, क्रोज फीट होती है, अनगिनत प्रॉब्लम होती है हमारे स्किन पे। अगर इन सारी प्रॉब्लम से आपको दूर रहना है या फिर इन प्रॉब्लम्स को रिपेयर करना है तो इसका सबसे बेस्ट सोल्यूशन होगा vitamin C का SERUM। ये आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है, आपके डैमेज को रिपेयर करता है, आपकी रंगत को निखारता है। ये एक तरीके का anti ageing serum भी है। इस SERUM के अनगिनत बेनिफिट है जो मैं आपको आगे शेयर करती रहूंगी, लेकिन उससे पहले हम ये देखेंगे कि इसको हम बनाते कैसे हैं, क्योंकि इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इस SERUM को बनाने के लिए हम लेंगे vitamin C की टैबलेट। नॉन च्यूएबल टैबलेट लेंगे क्योंकि जो च्यूएबल होती है जिसको आप चबा सकते हैं उसमें थोड़ी सी शुगर मिली हुई होती है जो आपके स्किन को थोड़ा सा स्टिकी बना सकती है। जो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये है Celin vitamin C 500 mg। ये आपको किसी भी केमिस्ट स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी, लेकिन अगर आपको ये नहीं मिलती है तो मैंने नीचे चार पांच ऑप्शंस और दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसको चेक करके वो भी खरीद सकते हैं। ये सारी टैबलेट्स आपको 12, 15, 18, 20 रुपए के अंदर ही मिल जाएगी। मैंने जो ये खरीदी है ये मुझे मिली है तकरीबन 18 रुपए में 25 टैबलेट्स। तो SERUM बनाने के लिए आप कितनी टैबलेट यूज़ करेंगे? एक, दो, एक दो से कुछ नहीं होने वाला, आपको पूरी 20 टैबलेट यूज़ करनी है। क्यों? बहुत सारे SERUM अपना काम अच्छे से नहीं कर पाते क्योंकि उसमें vitamin C का उतना कॉन्सेंट्रेशन ही नहीं होता जो हमारे स्किन के लिए ज़रूरी है। हमारी स्किन को कम से कम 5% और ज़्यादा से ज़्यादा 20% vitamin C की ज़रूरत होती है ताकि वो अपना काम अच्छे से कर सके। तो अगर आप 500 mg की 20 टैबलेट लेंगे तब जाके आपको 10% का vitamin C का कॉन्सेंट्रेशन मिलेगा, इसीलिए हम यहाँ पे 20 टैबलेट यूज़ कर रहे हैं। आप चाहो तो इसको अक्खी टैबलेट यूज़ कीजिए या फिर इसका पाउडर बना के डालिए। मैं यहाँ पे 15 टैबलेट यूज़ कर रही हूँ और 5 का मैं पाउडर बना के डाल रही हूँ। ये सिर्फ मैंने आपको बताने के लिए ऐसा किया है, आप चाहो तो पूरे का पाउडर बना के डालिए क्योंकि वो बहुत जल्दी डिजॉल्व हो जाती है। फिर इसमें हम मिलाएंगे 2 चम्मच ग्लिसरीन। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप 3 चम्मच भी ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट हम इसमें मिलाएंगे 5 चम्मच रोज़ वाटर। आपकी स्किन ऑयली या सेंसिटिव है तो 1-2 चम्मच एक्स्ट्रा भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि जो टैबलेट्स है वो इसमें अच्छी तरीके से डिसॉल्व हो जाए। जब मैंने फर्स्ट टाइम vitamin C का SERUM परचेज किया था अपनी लाइफ में तो वो था 1800 रुपये का, 1800 रुपीज़ का। ये तब की बात है जब मैं सारे natural products, homemade products use नहीं करती थी। आज जो मैं SERUM बना रही हूँ ये 18 रुपये की टैबलेट से बनाया है। तो क्या ये SERUM वो मार्केट वाले SERUM की जितना पावरफुल है?
देखिए, vitamin C की एक बात यह है कि ये बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज हो जाता है, इसलिए हम इसको ज़्यादा दिन तक स्टोर करके नहीं रख सकते। लेकिन जो मार्केट वाले SERUM होते हैं उनको तो स्टोर करके रखना पड़ता है, इसलिए वो इसमें इतनी सारी चीज़ें मिला देते हैं जो vitamin C को ऑक्सीडाइज होने से बचाती है। जैसे वो उसमें मिलाते हैं vitamin E, ferulic acid, hyaluronic acid, green tea, ये सारी चीज़ें जो vitamin C को ऑक्सीडाइज होने से बचाती तो है, लेकिन SERUM का कॉस्ट खामा खा में बढ़ जाता है। लेकिन हमको ये सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसको ज़्यादा दिन तक स्टोर करके नहीं रखने वाले। हम बहुत से बहुत 8 से 10 दिन तक इसको स्टोर करेंगे और 8-10 दिन के बाद में हम इसका दूसरा बैच बनाएंगे। और हमको मेन चाहिए vitamin C जो हमको यहाँ पे मिल गया है, तो इसीलिए हमारा कॉस्ट भी कम हो जाता है और ये SERUM उतना ही पावरफुल बनता है जितना वो मार्केट वाले SERUM है। लेकिन आपका SERUM भी दिनों में ऑक्सीडाइज हो सकता है, इसलिए बचाने के लिए हम इसमें एटलीस्ट एक विटामिन ई की कैप्सूल तो डाल ही सकते हैं। तो एक विटामिन ई की कैप्सूल डाल दीजिए इसमें। फिर लास्टली इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा एलोवेरा जेल, ऑप्शनल है, चाहे तो मिलाए नहीं चाहे तो कोई बात नहीं। सादा वाला एलोवेरा जेल भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब कोई डार्क कलर की बॉटल लीजिए। डार्क कलर की बॉटल किस लिए? Again the same reason, vitamin C जल्दी ऑक्सीडाइज हो जाता है। जो भी आप नेट पे SERUM देखोगे vitamin C के, वो सारे डार्क कलर की बॉटल में ही आपको मिलेंगे। तो मैं यहाँ पे मेरे घर में एक एक्सपायर्ड कफ सिरप की बॉटल पड़ी थी, तो मैं वो यूज़ कर रही हूँ। आप भी यूज़ कर सकते हैं, बस इतना ध्यान में रखना कि उसमें सिरप का कोई भी ट्रेसेस नहीं होना चाहिए, ना ही उसमें उसकी स्मेल आनी चाहिए। फिर आपके SERUM को इसमें ट्रांसफ़र कर दीजिए। हम इसको लेबलिंग शेबलिंग कर देते हैं। तो ये हो गया आपका SERUM रेडी। देखा इसको बनाना कितना आसान है, इसको यूज़ करना भी उतना ही आसान है। इसको अप्लाई करने के लिए पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए, फिर उसके बाद 10 से 15 मिनट तक वेट कीजिए ताकि आपकी स्किन कम्प्लीटली ड्राई हो जाए। उसके बाद में इस SERUM को अपने पूरे फेस पे अप्लाई कीजिए। इसके अंदर हाथ नहीं डुबोना, इसे या तो बॉटल से लेना या फिर ड्रॉपर की मदद से इसे अपने फेस पे अप्लाई करना। फिर इसे अच्छे से अपने पूरे फेस पे मसाज कीजिए। vitamin C का SERUM हमारे स्किन में कोलेजन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन और ज़्यादा youthful लगती है, हमारी फाइन लाइंस और रिंकल्स मिटने लगती है। ये हमारे स्किन को सन डैमेज से प्रोटेक्ट करता है। आप चाहो तो इसको अंडर आई एरिया में भी लगा सकते हो क्योंकि ये आपके dark circles को ट्रीट करता है, हमारे स्किन में हुए डिस्कलरेशन को हटाता है, आपकी स्किन टोन को इवन करता है, आपके कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट करता है, हमारे स्किन को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज करता है और आपकी डल स्किन को हेल्दी, ब्राइटर और रिवाइटलाइज करता है। ये SERUM को आप डे और नाइट दोनों यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डे में यूज़ कर रहे हो तो इसके बाद में आपको सनस्क्रीन यूज़ करना मस्ट है।
सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इस SERUM को अपने घर पे ज़रूर बनाना, यूज़ करना और इसका रिजल्ट मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, जल्द से जल्द कर दीजिए ऐसे बहुत सारे वीडियोस के लिए। मेरे पिछले वीडियोस भी आप यहाँ पे आसानी से देख सकते हैं। बहुत जल्द मिलूंगी मैं आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.